अस्सलाम वालेकुम dear learners, potential entrepreneurs and entrepreneurs in action, welcome in the video. ये वीडियो है एक इंतहाई अहम टॉपिक के बारे में और वो है Intellectual Property. Uh, जैसे कि आप सब साथ ही जानते हैं, स्पेशली वो लोग जो अपना इस वक्त इंक्यूबेशन सेंटर्स में बैठे हुए हैं, अपने बिजनेसेस के आइडियाज़ को कुक कर रहे हैं, या ख़ास तौर पे वो जो अब अपना बिज़नेस शुरू कर चुके हैं या ग्रो करना चाह रहे हैं। आप सब जानते हैं कि we are living in a digital era, यानी आपकी जो प्रेजेंस है कारोबार की वो इंटरनेट के ऊपर है और इंटरनेट के ऊपर आपके डिजिटल प्रेजेंस की वजह से आप लोगों तक पहुंच पाते हैं। ना सिर्फ आपका बिज़नेस आइडिया बल्कि आपका बिज़नेस कंटेंट, आपके किस तरह से आप क्वालिटी इंश्योर कर रहे हैं, आपकी प्रोडक्ट क्या है उसकी स्पेसिफिकेशन क्या है, या सर्विसेज क्या है उसकी स्पेसिफिकेशन क्या है। ये वो एनवायरनमेंट है जिसके अंदर आप काम कर रहे हैं, तो आपको लीगल प्रोटेक्शन की भी उतनी ही अशद ज़रूरत पड़ती है, because competition का दौर है। अगर आप अपने आप को लीगली प्रोटेक्ट नहीं करते तो आपके कंपेटिटर्स आपके ऊपर लीड ले सकते हैं। ये सारी डिस्कशन जो है Intellectual Property की, बीइंग एन एंटरप्रेन्योर, ये बहुत क्रिटिकल है। इसको समझना, इसको जानना, ख़ास तौर पे इसके जो रिलेटेड लॉज हैं इन पाकिस्तान, इनको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी पूरी डिस्कशन को ऑन बोर्ड लाने के लिए हमने अपने स्टूडियोज़ में uh, बुलाया है असद भट्ट साहब को। असद भट्ट जो हैं, he is a very senior lawyer और uh, मेरे साथ uh, जो है इसको होस्ट कर रहे हैं रिजवान सलीम। मैं और रिजवान, हमारे जहन में बहुत ढेर सारे सवाल हैं, वो सारे सवाल हम असद के सामने रखेंगे और उनसे पूछते रहेंगे कि intellectual property specially related to the Pakistan, its environment, एक एंटरप्रेन्योर के लिए इसकी अहमियत और इसके जो इम्पॉर्टेंट डिस्कशंस हैं वो क्या क्या हैं, ताकि आप जब अपना बिज़नेस शुरू करें या ग्रो करना चाहें तो आपके जहन में जो सवालात हैं उनके जवाब आपके पास हों। सो असद, पहली बात तो यह कि thank you very much for giving your time and coming to our studios.
Asad,
सबसे पहला सवाल, Intellectual Property, इसको आप कैसे डिफ़ाइन करते हैं और पाकिस्तान में इसका जो गवर्निंग लॉ है वो कौन सा है?
देखिए नूरीन, सबसे पहले बहुत शुक्रिया आपने मुझे मदऊ किया, रिजवान साहब का भी बहुत शुक्रिया। Intellectual Property जो है उसको आप दो तरीक़ों से बेसिकली डिफ़ाइन कर सकते हैं। एक तो वो है जो लीगली कानूनी तौर पर उसकी केस टू केस इंटरप्रिटेशन निकलती है। एक वो आम फहम बंदा या आम स्टूडेंट जो लॉ से रिलेटेड नहीं है लेकिन लॉ से उसका वास्ता पड़ता है, उसके लिए डेफिनेशन है। तो मैं उसी की तरफ जाऊंगा ताकि उनको इस बात का समझ आए। Intellectual Property आप कहते हैं कि वो तख्लीक, वो इन्वेंशन जो आप अपनी दानिश से, आप अपनी अकल से आ, उसके ऊपर उसको क्रिएट करते हैं। जैसे आप प्रॉपर्टी से मुराद कोई जायदाद होती है, आम फहम ज़बान में हम उसे कहते हैं कि Intellectual Property को दो हिस्सों में तकसीम करते हैं, मूवेबल और इमूवेबल। तो उसी तरह से ये ऐसी आपकी तख्लीक है जो आपने अपनी दानिश से, अपनी इन्वेंशन से, अपने जहन से जो है वो उसको इस्तेमाल करते हुए वो आपने बनाई है, उसको Intellectual Property कहते हैं। और वो आ, उसके ऊपर मुतल्लिक कुछ राइट्स भी हैं, लेकिन क्योंकि अभी डिस्कशन प्रॉपर्टी तक है तो मैं उसको इसी तक रखूँगा।
अच्छा असद, हमें ये बताइए कि पाकिस्तान के अंदर जो Intellectual Property है, ये जो Intellectual Property राइट है, उसके गवर्निंग लॉज कौन से हैं?
देखिए, Intellectual Property राइट्स की अब बात आ गई है तो इधर बड़ा ज़रूरी है कि पहले आम ज़ुबान में इसको बताया जाए कि ये Intellectual Property राइट क्या होते हैं। या इसको फ्रेज़ अगर कर लिया जाए, इसका तर्जुमा अगर आप नहीं भी करते तो इससे मुराद ये है कि हकूक़ दानिश, यानी कि वो हकूक़ जो आपने अपनी दानिश से आपको मिले हैं, आपकी अक्ल इस्तेमाल करके आपने किए। अब आपका जो क्वेश्चन है कि कौन कौन से गवर्निंग लॉज हैं, तो देखिए सबसे पहले हमें जानना पड़ेगा कि Intellectual Property में आ, क्या क्या चीज़ें आती हैं। सबसे पहले ज़रूरी है कि आप समझें कि ट्रेडमार्क इसके अंदर आता है, उसके बाद आपकी कॉपी राइट्स हैं, फिर आपके पेटेंट्स राइट हैं। तो ये तीन बेसिकली चीज़ें हैं, इनका आगे चल के मैं आपको तज़किरा भी करूँगा कि ये क्या क्या होते हैं। लेकिन specifically answer answering your question, जो Intellectual Property राइट्स के जो लॉज हैं उसके अंदर सबसे पहले 2001 में हमारा ऑर्डिनेंस है, पेटेंट ऑर्डिनेंस वो है। उसके अलावा जो है वो ट्रेडमार्क ऑर्डिनेंस 2001 है वो है। उसके अलावा कॉपीराइट 1964 का है वो है। इसके अलावा कुछ रूल्स भी हैं, जैसे अगर आप ट्रेडमार्क की बात करें कि उसके अंदर फॉर्म्स किस तरह से जाने हैं, अगर फर्दर डिटेल में जाएं तो वो कुछ उन्होंने 2002 के अंदर रूल्स भी हैं। इसी तरह पेटेंट्स के भी रूल हैं, कॉपीज़ के भी रूल्स हैं। तो लॉज इसके अलावा भी काफ़ी आ जाते हैं, लेकिन बुनियादी जो लॉज के बारे में पता होना चाहिए वो तीन हैं। जैसे मैंने आपको कहा है ट्रेडमार्क ऑर्डिनेंस है, पेटेंट ऑर्डिनेंस है, फिर कॉपीराइट एक्ट है आपका। तो ये तीन बुनियादी आपको स्टूडेंट्स को या आपके ऑडियंस को पता होने चाहिए। इसके अलावा इसके अंदर पीनल कोड्स की भी कुछ प्रोविजंस का अमल दखल आता है। इसके अलावा इनके सिविल प्रोसीजर कोड्स हैं उनका भी अमल दखल आता है। फिर ये जब मामला कोर्ट्स के अंदर जाते हैं तो आपके Intellectual Property ट्रिब्यूनल हैं स्पेशल्स, उनके मुतल्लिक कुछ लॉस हैं, उनका भी जिक्र आता है। लेकिन बुनियादी तीन लॉस हैं जिनका पता होना चाहिए, trademark ordinance, patent ordinance and then the copyright act.
बिल्कुल। अच्छा, इसमें असद एक बड़ा और अहम ज़रूरी सवाल, और वो ये कि एक एंटरप्रेन्योर को, चाहे वो अभी एक किसी इंक्यूबेशन सेंटर में बैठा है या चाहे जिसने अभी कारोबार का आगाज़ किया है या चाहे अपना बिज़नेस ग्रो करना चाह रहा है, बिकॉज़ डिस्कशन के शुरू में भी हमने बात की कि इस वक्त हमारे पास जो इंफॉर्मेशन स्ट्रीम है वो बहुत तेज़ है, यानी तमाम लोग देख रहे हैं कि दूसरे लोग कारोबार कर कैसे रहे हैं, उनके आइडियाज़ क्या हैं, उनके प्रोसीजर्स क्या हैं। इस एक एनवायरनमेंट के अंदर जिसमें एक्सपोजर बहुत ज़्यादा है, एक एंटरप्रेन्योर को कितना ज़रूरी है कि वो ये समझें कि वो लीगली प्रोटेक्टेड हो, वो भी और उसका आइडिया भी और उसका बिजनेस भी। यानी मैं आपसे सादा लफ्ज़ों में जो एक सिग्निफिकेंस है, एक इम्पोर्टेंस है Intellectual Property और Intellectual Property राइट की, बीइंग एन एंटरप्रेन्योर, वो पूछना चाह रही हूँ।
देखिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप समझें कि ये वो बुनियाद है या वो बेसिस है जिसकी जिसके ऊपर आपने पूरी एक इमारत खड़ी करनी है। अगर आपकी बेसिस ठीक नहीं है या आपने उसको लीगली प्रोटेक्ट नहीं किया तो ऑफ कोर्स उसका आपके जाके बाद में खमियाजा आपको भुगतना पड़ता है। तो ये इससे ज़्यादा इसकी वो एक्सप्लेनेशन नहीं हो सकती कि ये बिल्कुल आपकी पहली ईंट है जो आपने अपनी आइडिया पर रखी, उसके ऊपर आपका बिज़नेस जितना भी चल पड़े। माजी के अंदर बेशुमार इस तरह के केसेस आए कि लोगों के ट्रेड सीक्रेट थे और उन्होंने उसको प्रोटेक्ट नहीं किया, अपने ट्रेडमार्क को नहीं किया या डिज़ाइन को नहीं किया, तो बाद में किसी दूसरे ने चुरा के उसके ऊपर अपना जो है बिज़नेस फ्लरिश किया और बाद में लिटिगेशन गई और उनको साबित करने में ये दुश्वारी पेश आई। क्योंकि लॉ के अंदर ये बुनियादी प्रिंसिपल आता है कि you can not sleep over your rights. अगर आप अपने हकूक़ के ऊपर सो जाते हैं और उसको आप अच्छी तरह से प्रोटेक्ट नहीं करते तो कोर्ट भी आपकी उस तरह से इमदाद या प्रोटेक्शन के लिए नहीं आता, क्योंकि सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये होता है कि आप जो है वो कोर्ट में साबित करने के काबिल हो सकें कि ये आपने रजिस्टर करवाया था या आपने एफर्ट की थी या आप इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। तो फिर ज़ाहिर है जितनी जल्दी आप जाएंगे उतना ज़रूरी है। लेकिन आपका जो सवाल है ये कितना ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। आप समझें कि आइडिया जितना आइडिया ज़रूरी है उससे ज़्यादा उसकी प्रोटेक्शन ज़रूरी है।
बुनियाद है यानी।
अगर आपने प्रोटेक्ट नहीं किया तो आजकल तो जिस तरह से आपने अभी तज़किरा भी किया कि इंफॉर्मेशन का दौर है, आप शेयर करते हैं, लोग उसको फौरी तौर पर उसको चुरा के इस्तेमाल करेंगे और अगर आपने रजिस्टर नहीं किया हुआ तो उसका फिर ज़ाहिर है आपको उसका नुकसान भुगतना पड़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल। जी रिजवान, आपके पास भी कुछ सवालात हैं?
जी शुक्रिया नौरीन। असद साहब, एक तो ये बताइए कि जो Intellectual Property है इससे रिलेटेड कोई गवर्निंग ऑर्गेनाइजेशन भी काम कर रही है पाकिस्तान में?
देखिए, जो Intellectual Property है उसके लिए उन्होंने आईपीओ एक हमारी ऑर्गेनाइजेशन है, एक इदारा है जिसके ऊपर जिसके साथ आप रजिस्टर्ड होते हैं जाके, तो वो एक ऑर्गेनाइजेशन है, उनकी एक वेबसाइट है जिसके अंदर बड़ी तफसीली चीज़ें वहाँ पे प्रोवाइडेड हैं। आपके स्टूडेंट्स या आपके ऑडियंस को वहाँ पे भी अप्रोच करना चाहिए और उसके अंदर भी आपको काफ़ी मटेरियल मिलता है। जैसे अगर आप बात करें कि आ, मिसाल के तौर पे आपको किसी फॉर्म की ज़रूरत है या आपको किसी नई अमेंडमेंट की ज़रूरत है जो भी कुछ रोज़ कबल आई है, तो आप वहाँ से भी उसको रिसोर्स जो है वो अप्रोच करके उसको ले सकते हैं। तो हाँ, इदारा है जिसे आप आईपीओ का नाम देते हैं, उनकी वेबसाइट मौजूद है। उनका जो मेन ऑफिस है वो कराची में एग्जिस्ट करता है, लेकिन उनके ज़िली जो हैं वो ब्रांचेस मौजूद हैं, लाहौर के अंदर भी मौजूद हैं, इस तरह से हर बड़े शहर के अंदर हैं। और जब आप रजिस्टर करवाने जाते हैं किसी डॉक्यूमेंट, किसी भी अपने इंटेलेक्चुअल राइट को, चाहे वो ट्रेडमार्क हो, चाहे वो कॉपीराइट हो या पेटेंट हो, तो आप अपने करीबी जो ऑफिस है वहाँ पे आप उसको दर्ज करवा सकते
अच्छा, ये बताइएगा जो Intellectual Property Organisation of Pakistan है, गालिबन इसको 2000 के बाद ऑर्गेनाइज़ किया गया है और बहुत सारी, क्योंकि हिस्टोरिकली हम ये देखते हैं कि उन्नीस सौ ग्यारह का ब्रिटिश Intellectual Property एक्ट था जो कि प्री पार्टीशन और इवन पोस्ट पार्टीशन भी चीज़ों को रेगुलेट करता रहा और बड़े डिस्पर्स्ड इदारे थे जो इसको देख रहे थे।
2005 के
तो मेरे ख़्याल में पोस्ट 2000 ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में इन सब को एक अम्ब्रेला के नीचे लाया गया और आईपीओ पाकिस्तान बनी है। मेरा सवाल ये कि जो आईपीओ है, Intellectual Property Organisation of Pakistan है, जिसका आपने बताया कि सदर दफ्तर कराची में है, ज़ैली दफातर लाहौर, इस्लामाबाद और और जगहों पर है, इसकी हैसियत क्या है? ये एक एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट है या इसका कोई जुडिशियल फंक्शन भी है?
देखिए, जुडिशल फंक्शन है, क्वाजी जुडिशल फंक्शन इसको कहा जा सकता है या सेमी जुडिशल। उसकी वजह यह है कि ये ख़त्मी फोरम नहीं है। ये जो आपकी आईपीओ ऑर्गेनाइजेशन है ये ख़त्मी नहीं है। इनके पास आप अपना प्रोसीजर अप्लाई करते हैं, वो रिफ्यूज़ करते हैं, उनके पास ये पावर है या एक्सेप्ट करते हैं, तो उस सूरत में उनकी जुडिशल एक जो है वो एलिमेंट नज़र आता है कि वो एडजुडिकेट कर रहे हैं, किसी मामले को देख रहे हैं, लेकिन वो ख़त्मी नहीं है। उसको चैलेंज किया जा सकता है अपर फोरम पे, आप हाई कोर्ट में चैलेंज कर सकते हैं, बाज़ औक़ात आप उनके जो ट्रिब्यूनल्स हैं उसके अंदर मामला लेके जा सकते हैं। तो येस, टू सर्टन एक्सटेंट ये जुडिशियल उनके पास पावर मौजूद।
यानी आप कह रहे हैं कि वैसे तो एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट है लेकिन क्वाज़ाई जुडिशियल उनके पास एक है।
जी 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 जी।
अच्छा, ये बताइएगा, आपने बहुत अच्छे तरीके से ये बताया कि जो Intellectual Property है या उसके राइट्स हैं वो आमतौर पे ट्रेडमार्क की शक्ल में, पेटेंट की शक्ल में और कॉपीराइट की शक्ल में होते हैं। डिज़ाइन जो होते हैं, जो कि हम ये देखते हैं कि बिज़नेस के नुक्ता नज़र से कोई गाड़ियाँ बनाने वाली कंपनी है, जूते बनाने वाली कंपनी है, मेडिकल या सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स बनाने वाली कंपनी है, तो क्या डिज़ाइन भी Intellectual Property में ही आता है और उसको किस तरह से प्रोटेक्ट किया जाता है?
देखिए, बिल्कुल वो आप उसको ट्रेडमार्क के अंदर ही लेके आते हैं और डिज़ाइन भी रजिस्टर्ड होते हैं। जैसे अभी आ, पिछले दिनों आप देखते हैं कि एक रिक्शा कंपनी जो थी उन्होंने अपना एक डिज़ाइन किया और लोगों ने फिर उसको जब चुराने की कोशिश की या अपने नाम से उसको इस्तेमाल करने की कोशिश की तो उसको रोका गया, और क्योंकि वो रजिस्टर्ड थे तो ज़ाहिर है उसके अंदर उनको प्रोटेक्शन मिली। तो आपका जो सवाल है कि जी इसके अंदर आपको प्रोटेक्शन मिलती है, जी बिल्कुल मिलती है, लॉ आपको इसके अंदर प्रोटेक्ट करते हैं, प्रोवाइडेड कि आपने वो स्टेप जो लॉ ने आपको बताए हैं, जिसके सर दस ये बात आती है कि आप उसको रजिस्टर करवाएं। रजिस्टर का प्रोसीजर लेंथी ज़रूर है, बट इन लॉन्ग लॉन्गर टर्म ये आपको बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन इसमें मिलेंगी।
अच्छा अच्छा साहब, ये थोड़ा सा बताइए कि जो Intellectual Property है, जिसमें अभी आपने बताया कि इसकी एक ट्रेडमार्क है, पेटेंट है, डिज़ाइन है और फिर कॉपीराइट है, प्राइमरीली चूँकि हमारी जो डिस्कशन है ये एंटरप्रेन्योर्स, ख़ास तौर पे जो पोटेंशियल एंटरप्रेन्योर्स और एंटरप्रेन्योर्स जो कि स्मॉल स्केल पे काम कर रहे हैं उनकी गाइडेंस के लिए है। तो ये बताइए कि एक जो एंटरप्रेन्योर है, जो एक एसएमई है, उसको इन चारों में से किसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है या ऑर्डर ऑफ प्रायोरिटी क्या है इसमें? ट्रेडमार्क, आपकी पेटेंट, डिज़ाइन और कॉपीराइट।
देखिए रिजवान, इंपॉर्टेंट बात यह है कि वो देखना पड़ेगा वो किस डोमेन में काम कर रहे हैं। मिसाल के तौर पे अगर वो कोई ऐसी प्रोडक्ट बना रहे हैं जिसके अंदर कॉपीराइट की इम्प्लीमेंटेशन है, मिसाल के तौर पे वो अपने बिज़नेस को प्रमोट करने के लिए कोई उनके वीलॉग्स बनाते हैं तो वहाँ पे उनको कॉपीराइट की ज़रूरत पड़ेगी। अगर वो देखते हैं कि वो उसका कोई लोगो बना रहे हैं, अगर उसकी कोई डिज़ाइन बना रहे हैं, तो देखना पड़ेगा कि वो किस एरिया में काम कर रहे हैं। तो अगर वो आ, कोई मिसाल के तौर पे किसी फार्मूले को रजिस्टर करवाना चाह रहे हैं या नहीं करवाना चाह रहे, तो उस सूरत में उनको पेटेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी या पड़ेगी। तो ये डिपेंड करता है कि वो किस एरिया में जाके काम कर रहे हैं। लेकिन आ, फिर भी मुझे लगता है कि आपके क्वेश्चन के अंदर एक एलिमेंट है, वो ये है कि आ, सबसे ज़्यादा ज़रूरत जो पड़ती है एंटरप्रेन्योर को वो उनके ट्रेडमार्क की पड़ती है। क्योंकि आप देखेंगे ट्रेडमार्क मिसाल के तौर पे आप अपने इर्द गिर्द अगर नज़र दौड़ाएँ तो आपको पता चलता है कि सिर्फ ट्रेडमार्क ही नज़र आ रहे हैं। और अब क्योंकि ब्रांड्स का दौर है, लोग उसको प्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं। पहले इतनी अवेयरनेस नहीं थी, लेकिन जो लोग काम कर रहे थे उनको इस चीज़ का बहुत ज़्यादा इदराक था कि ये एक ऐसा एरिया है जिसके अंदर उनको प्रोटेक्ट करना है। आप इमेजिन करेंगे सबसे पहला जो हमें लीडिंग केस मिलता है Intellectual Property राइट के बारे में वो 1951 में मिलता है, प्रीवी काउंसिल का फैसला हमें मिलता है। 1951 के अंदर भी कुछ लोग थे जिनको अवेयरनेस थी और उसके अंदर वायलेशन हुई और मामला फिर वो प्रीवी काउंसिल तक गया। तो पार्टीशन के कुछ अरसे बाद ही पाकिस्तान की जब क्रिएशन होती है तो हमें पता लगता है कि कुछ लोग उस पर ऊपर काम कर रहे थे। लेकिन आज के दौर में जैसे कि अभी नूरीन ने बताया कि ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो गया, अब हर चीज़ वर्चुअली चल रही है, लोग जो है वो ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, ऑनलाइन आपके वीलॉग्स बनते हैं, मार्केटिंग ऑनलाइन है, एजुकेशन ऑनलाइन है। तो आपको Intellectual Property राइट के बगैर आप उसकी अवेयरनेस, उसको प्रोटेक्शन किए बगैर आगे शायद नहीं बढ़ सकते।
थैंक यू, आपने बहुत अच्छे तरीके से ये बता दिया। यानी कि इसको हम ये समझें कि ट्रेडमार्क सबसे ज़्यादा की ज़रूरत होती है, क्योंकि ये ऐसे ही जैसे कोई नाम होता है और इसकी रजिस्ट्रेशन के बगैर आप आगे चल नहीं पाते हैं।
जी। जी
उसके बाद डिज़ाइन मुझे लगता है कि दूसरी चीज़ होगी जिसकी सबसे ज़्यादा रजिस्ट्रेशन की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि कॉपीराइट तो एक स्पेसिफिक डोमेन में आप काम कर रहे हैं तो आपको ज़रूरत है। ट्रेडमार्क तो आप कोई भी मैन्युफैक्चरिंग है या सर्विसेज हैं या ट्रेडिंग कंसर्न है तो आपने ट्रेडमार्क तो रजिस्टर्ड करना है।
जी।
फिर डिज़ाइन आपको मैन्युफैक्चरिंग में शायद ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, और पेटेंट चूँकि इसका ताल्लुक नोवेलिटी के साथ बहुत ज़्यादा है, जो अब आगे जाके हम डिस्कस भी करेंगे, तो शायद इसकी ज़रूरत कम पड़ती होगी, और फिर कॉपीराइट इस तरह से। अच्छा, एक चूँकि हमने इसको तफसील में डिस्कस करना है, मेरे दो एक सवाल और हैं।
एक तरह सवाल ये है कि इसमें जो आप ट्रेडमार्क से पेटेंट, कॉपीराइट और डिज़ाइन, इनमें रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस किसका सबसे छोटा है और किसका सबसे लंबा है?
देखिए, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन एक ही डील कर रही है और बैकलॉग बहुत ज़्यादा है। आप इमेजिन करें कि एक सिंपल एप्लीकेशन जो हम डालते हैं for the registration of trademark, it takes almost one year कि वो उसका रिप्लाई करें। उसके बाद उसके अंदर स्टेप्स हैं, वो आगे जाके डिस्कस भी करेंगे, ऑपोजिशन आती है, फिर आपको काउंटर क्लेम करना पड़ता है, इस तरह से कुछ स्टेप्स इन्वॉल्व हैं। तो इसलिए आप देखें कि टाइम ऑलमोस्ट अगर आप ट्रेडमार्क का कर रहे हैं, पेटेंट कर रहे हैं या कॉपीराइट कर रहे हैं, तो तीनों के अंदर ऑलमोस्ट उतनी ही ड्यूरेशन चलती है, क्योंकि उसके पीछे जो ऑर्गेनाइजेशन है वो एक ही है और वो उसी तरह से उनके कुछ स्टेप्स हैं जो उन्होंने फॉलो करने होते हैं। जी,
तो असद साहब, ये जो ड्यूरेशन इतना ज़्यादा होता है इसकी रजिस्ट्रेशन का, ये डिस्करेजिंग है, तो क्या आप कहेंगे जिससे एक एंटरप्रेन्योर कन्विंस्ड रहे कि नहीं इस लेंथी प्रोसेस के बावजूद, यानी क्या रजिस्ट्रेशन के बेनिफिट्स इतने हैं कि वो इस पेनफुल प्रोसेस को जो है वो आउट क्लास कर देते हैं, या इसके बगैर भी हमें, इसके बावजूद हमें कन्विंस करते हैं कि नहीं हम रजिस्ट्रेशन करवाएं?
बहुत ज़रूरी है। देखें, कन्विंसिंग भी है। वो लोग जो शायद नहीं करवाया, जिन्होंने बाद में उन्होंने इस चीज़ को एक्सेप्ट किया कि ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ यही थी, यहाँ तक भी फ्रेज़ उनके मुंह से निकले कि ये सबसे ज़्यादा ज़िंदगी में ये चीज़ ज़रूरी थी कि ट्रेडमार्क को रजिस्टर करवाया जाता। आप ये देखें कि कई इस तरह के हमें मिसालें मिलती हैं कि आ, मिसाल के तौर पे अभी रिसेंटली एक केस आया, एक कंपनी ने अपनी प्रोडक्ट लॉन्च की बिस्किट, और उन्होंने लाहौर के अंदर उसकी सप्लाई दी। जब उसका नाम एक निकल आया तो आउट आउट स्टेशन जो लोग थे उन्होंने कहा जी ये इसकी बिक्री बड़ी ज़्यादा है, और मरी के अंदर और इस तरह के स्टेशन जहाँ पे बड़े शहरों से लोग जाते थे वहाँ पे वो एक कॉपी उनकी बिकना शुरू हो गई। तो that was actually violation of the trademark. तो वो इतनी ज़्यादा उनकी उधर बिक रहे थे और उसकी क्वालिटी डिटीरियोरेट हो रही थी कि वो ना सिर्फ उनका वहाँ पे नुकसान हो रहा था, बल्कि जो लोग वहाँ से इस्तेमाल करके आते थे वो कहते जी इनकी तो प्रोडक्ट ठीक नहीं है। तो वो कह रहे थे यार प्रोडक्ट तो हमारी बिल्कुल ठीक है, हम तो उसको अप टू the mark रखे हुए हैं, ये क्या हो रहा है। जब इंक्वायरी की गई या इन्वेस्टिगेशन की गई तो ये पता चला कि वो जो है उन्होंने उधर कॉपी या वायलेशन की है। तो इस वजह से ये ड्यूरेशन होने के बावजूद जो है बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन है और बड़ा इसके अंदर मिलियंस का लोगों को नुकसान होता है। एक स्कूल रिसेंटली जो उसका केस आया, रिसेंटली से मुराद यह है कि आठ दस साल हो गए इस केस को, उसके अंदर वो बड़ा मशहूर जो है ब्रांड था। तो जब पार्टीशन उनकी आपस में जो है वो तकसीम हुई, पार्टनरशिप की ख़त्म हुई, तो उन्होंने कहा जी कि सारी लड़ाई जो है वो ट्रेडमार्क की थी। तो फिर एक पार्टी ने क्योंकि अपने Winding up of the company में ये लिखवा लिया हुआ था कि ट्रेडमार्क एक कंपनी इस्तेमाल करेगी, तो दूसरी को बाद में पता चला कि सारी चीज़ें देने के दे देते तो फिर भी ट्रेडमार्क लेना ज़रूरी था, क्योंकि उनको इतनी ज़्यादा ब्रांचेज़ अपनी खोलने में दुश्वारी हुई। लोग एक ट्रस्ट करते हैं प्रोडक्ट के ऊपर, उनको एक नाम होता है, उसके पीछे एक पूरी हिस्ट्री होती है, आपने इस्तेमाल की होती है प्रोडक्ट को या सर्विसेज को, तो वो देखें आपकी उसकी एक साथ एक एसोसिएशन होती है। तो ये एक पूरी हिस्टोरिकली जब आपको बिज़नेस के पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखते हैं तो आप देखते हैं कि इम्पैक्ट उसका बहुत ज़्यादा है। इसलिए लोग तीन साल के लोग पाँच पाँच छः छः साल भी इंतज़ार करते हैं। लेकिन ये बात आपकी ठीक है कि जिस तरह से अब मामला बढ़ रहे हैं उसके अंदर ऑर्गेनाइजेशन को भी चाहिए कि मामला स्पीड अप करे और जो प्रोसीजर्स हैं उनको शॉर्टन किया जाए ताकि लोग इजीली उसको अप्लाई कर सकें। तो किसी हद तक ये भी हैं, लेकिन फिर भी इसके अंदर प्रोसीजर क्योंकि अगर आप बड़ा भी कम करेंगे तो तीन साल से दो साल हो जाएगा, एक साल हो जाएगा, लेकिन इसके बेनिफिट फिर भी बहुत ज़्यादा है।
बहुत ज़्यादा, बहुत शुक्रिया। मेरा इस सिलसिले में आखिरी सवाल आपसे ये है, आपने ये बताया कि नेशनली तो अब लॉज हैं, कॉपीराइट्स का अपना एक्ट है, पेटेंट और ट्रेडमार्क के ऑर्डिनेंसेस हैं, इसी तरह डिज़ाइन भी कवर होता है। ये बताइए कि जो कारोबार या बिज़नेस एक्टिविटी है वो तो लोकल सिर्फ नेशनल बाउंड्स में नहीं रहती है, वो इंटरनेशनल भी होती है और बल्कि ग्लोबल भी होती है। तो क्या ग्लोबल भी कोई फ्रेमवर्क है जो Intellectual Property राइट्स को ऑर्गेनाइज करता है या रेगुलेट करता है या इसकी वायलेशंस को चेक करता है?
देखिए, प्रैक्टिकली ये पॉसिबल ही नहीं हो सकता अगर आप इसको इंटरनेशनल एक इसका स्कोप ना रखें। तो मिसाल के तौर पे अगर पाकिस्तान के अंदर मैंने कोई मेहनत करके या आपने कोई ब्रांड अगर एक चमकाया है और उसकी एक मार्केट वैल्यू बन गई है, तो मैं ये करता हूँ कि मैं सऊदीया या किसी भी दूसरी कंट्री में जाके उस ब्रांड को जो है वो चलाना शुरू कर देता हूँ। तो वो ज़ाहिर है आपकी मेहनत का तो मैं वो एक चोरी वाला हिसाब कि आपने मेहनत की, एक चीज़ बनाई और मैं उसको उठा के किसी दूसरी जगह पे ले गया। तो इसीलिए जो कन्वेंशंस हैं, जो इंटरनेशनल फोरम्स हैं, जैसे आपने अभी तज़किरा किया कि उन्नीस सौ चौदह या ग़ालिबन बारह का जो है वो, तो वो उसके अंदर भी यही कंसेंसस हुआ था कि ये जो लॉस हैं उसकी इम्प्लीमेंटेशन इंटरनेशनली होनी चाहिए।
उन्नीस सौ ग्यारह
अगर मैकडोनल्ड में जाके किसी ऐसी कंट्री में जहाँ पे नहीं है मैं खोल लेता हूँ, तो उनका ट्रेडमार्क अगर यूके में या अमेरिका में रजिस्टर्ड है तो उसकी वायलेशन होगी। लेकिन ज़रूरी है कि आप जिस जगह पे जाते हैं वहाँ पर भी उसको रजिस्टर करवाते हैं, यानी कि टेरिटोरियल रजिस्ट्रेशन भी ज़रूरी है। जो ब्रांड इस तरह के हैं जो बहुत ज़्यादा जो है वो पॉपुलैरिटी गेन कर लेते हैं
या एक्सपेंशन की तरफ चले गए हैं, एक एक मुल्क से ज़्यादा में ऑपरेट कर रहे हैं।
जी, एक्सपेंशन, या अगर नहीं भी गए नहीं भी गए फॉर the time being, आपको लगता है कि आप फ्यूचर में जाएंगे और आपके प्रोडक्ट या सर्विसेज के अंदर ये स्कोप मौजूद है, तो वो लोग फिर दुनिया के जो मेजर कंट्रीज़ हैं उसके अंदर अपनी रजिस्ट्रेशन करवाते हैं।
हम्म हम्म
तो स्पेसिफिकली आंसरिंग your question के रजिस्ट्रेशन क्या एक जगह पे करवाने से दूसरी जगह भी उसकी इम्प्लीमेंटेशन होगी? हाँ ज़रूर होगी कि अगर आप उसको उस कंट्री के अंदर भी उसको अपना रजिस्टर या अंदराज करवाते हैं, क्योंकि ये टेरिटोरियल इसकी लिमिटेशन है। अगर आप यूके में रजिस्टर हैं और पाकिस्तान के अंदर रजिस्टर नहीं है तो फिर इधर मैं उसको अप्लाई कर सकता हूँ। ऑफ कोर्स उसके अंदर ऑब्जेक्शन आ सकती है कि जी हम हैं, लेकिन अगर आपने अपने आप को फुली प्रोटेक्ट करना है तो keeping in view your popularity of your product और सर्विसेज, आप उसके अंदर ये कर सकते हैं कि मेजर कंट्री के अंदर आप पहले ही एप्लीकेशन फाइल करें।
तो असद साहब, ये जो पेरिस कन्वेंशन है, इसके सिग्नेटरी होने के नाते जो मुल्क पाकिस्तान इसका सिग्नेटरी है, हमें क्या फ़ायदा है पाकिस्तानी जो बिज़नेस पर्सनस हैं, अगर वो उनकी Intellectual Property रजिस्टर्ड है तो पेरिस कन्वेंशन के तहत हमें क्या फ़ायदा मिलता
देखिए, एक तो ये है कि जो रूल्स हैं बेसिकली वो जितनी भी कंट्री सिग्नेटरी हैं उनके अंदर यूनिवर्सल हैं। अब मिसाल के तौर पे जो आपको जो सेंस मिलती है अपने लॉ के अंदर, आपको यूके के अंदर भी उसी तरह की सेंस और उसी तरह की प्रोटेक्शन मिलती है। बट इट डजेंट मीन कि आप अगर पाकिस्तान के अंदर रजिस्टर्ड हैं तो यूके में भी अगर कोई वायलेशन करता है तो आप वहाँ पे जा के केस कर सकते हैं। आपको यूके के अंदर रजिस्ट्रेशन के प्रोसीजर से गुजरना पड़ेगा। जैसे मिसाल के तौर पे हालिया मेरे पास एक केस आया, उसके अंदर यही मामला था कि मेरे जो क्लाइंट थे या मुवक्किल थे वो ओमान के अंदर रजिस्टर्ड थे, एक राइस बनाते थे। अब वो पाकिस्तान के अंदर भी उसी नाम से रजिस्टर होना चाह रहे थे, लेकिन हमसे पहले किसी लोगों ने एप्लीकेशन फ़ाइल कर दी हुई थी और उसकी कारोबार भी कर रहे थे। तो उस सूरत के अंदर हमारे लिए मुश्किल हो गया कि साबित करना कि हम पाकिस्तान के अंदर भी करें। तो बेनिफिट इसके अंदर ज़रूर हैं कि मिसाल के तौर पे आपको ईजी हो जाता है, अगर आप यूके के अंदर या पाकिस्तान के अंदर हैं तो आपने दुबई में जाके वहाँ पे रजिस्टर होना है, तो आपकी एक हिस्ट्री जो है वो इस चीज़ को प्रोटेक्ट करेगी कि आपको प्रायोरिटी दी जाए। अगर आप उसको प्रॉपरली ऑब्जेक्ट करें, वहाँ पे जो लोग रजिस्टर करवाने जा रहे हैं या अनरजिस्टर्ड काम कर रहे हैं, तो आपको एक प्रायोरिटी मिलेगी। तो सिग्नेटरी होने के बेनिफिट्स तो काफ़ी हैं।
है? जी मिस्टर।
असद, आप जब एग्जांपल दे रहे थे यही टेरिटरी की, तो मुझे याद आ रहा था कि रिसेंटली हमने एक बड़ी अहम अपडेट देखी थी, एक बहुत ही बड़ा इंटरनेशनल कॉफ़ी ब्रांड और उससे मिलता जुलता एक काफ़ी देसी ब्रांड पाकिस्तान में कॉफ़ी का लॉन्च हुआ, तो they took a step against them और वो पूरे एक लीगल पिटिशन दायर हुई उनके अगेंस्ट। तो ऑब्वियसली आपने जितनी भी एग्जांपल्स दी और जितनी भी डिटेल्स शेयर की उसमें, और एक बात हमें वाकई में जो आपने शुरू में कही थी ना बीइंग अ Lawyer, कि आइडिया से कहीं ज़्यादा ज़रूरी है कि उस आइडिया को लीगली प्रोटेक्ट कर दिया जाए, वो इस्टेब्लिश हो गया। और बहुत अहम सवाल थे और इन सवालों का जानना एक एंटरप्रेन्योर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आने वाली वीडियोस में असद हम आपसे इन डिटेल जो आपने बताया कि Intellectual Property राइट में ट्रेडमार्क भी आता है और उसमें पेटेंट भी आते हैं और कॉपीराइट्स भी आते हैं, वन बाय वन हम इस डिस्कशन को आगे लेके जाएंगे ताकि जिन जिन का ताल्लुक ट्रेडमार्क की रजिस्ट्रेशन या पेटेंट की रजिस्ट्रेशन या कॉपीराइट की रजिस्ट्रेशन से है, फिर वो उसको एक स्टेप और आगे जाके इन डिटेल देख सकें। Till then, thank you very much for joining us.
Thank you, welcome.